उन्नाव रेपकांड की पीड़ता के जिंदगी अभी भी लखनव के अस्पताल में मौत से जंग लड़ रही है सांसों की टोर, वेंटिलेटर से जुड़ी हुई है और इनसाफ के उमीद में शरीर में जान भी बाकी है रेपकांड में लानत मलानत और फजीहत जिलने के बाद योगी सरकार ने पीड़ित परिवार को 25 लाग का मौवज़ा थमाया है लेकिन परिवार अभी भी इस दहशत में जीने को मजबूर है कि पता नहीं कब बाहुबली विथायक कुलदीप सेंगर बाकी बचे लोगों को भी मरवा दे पीम जेंगर ने मेरे चार-चार लोगों को एक्सिटेट करा करके दो लोग तो खतम हो चुके हैं दो लोग खायल करें है मेरे लड़की देखा और जाहिए जब प्याइब नहीं करें दिल्ली नहीं ले जाएंगे यहीं कि दवा चलेगे तो बड़ी सुड़क्चा मिली है जब तक का उनका सजा फांसी सब्रोगन का नहीं वही जाई जब तक का हमें आतिमामा संतोस नहीं है उन्नाव रेपकांड में CBI ने अपनी जाँच तेज कर दी है सप्रिम कोट की सक्स्ती के बाद जाँच जिंसी ना सर्फ लखनव राइबरेली हाईवे पर उस जगा का मुआइना कर लिया है जहां पीलित की कार और ट्रक की टककर हुई थी बलकि पीड़ता की मा और परिवार से भी केस और हादसे के बारे में जानकारी लिए है हम लोग कहा जाएंगे और कैसे जीएंगे कोई कमाने वाला नहीं विधायक कुलदीप सिंग सेंगर का खौफ देखिए कि वो जेल में बंध है लेकिन उसका खौफ पीड़िता के परिवार के सर चड़ कर बोल रहा है हाला कि विजेपी ने पहले से ही निलंबित चल रहे कुलदीप सेंगर को अब पार्टी से भी निश्कासित कर दिया है लेकिन इससे क्या उसकी ताकत और रसूख में कमी आएगी क्या विधायक का खौफ कम होगा लगनाव से आशेश इरवा स्वार कुमार प्शेट